गाइस ये रहा हमारा आई कोडर ब्लॉग और हम लोगों ने Django की ट्यूटोरियल प्लेलिस्ट में काफ़ी चीज़ें सीखी। आई कोडर ब्लॉग को हमने काफ़ी आगे तक बढ़ाया। सो, यहाँ पर अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है अभी तक तो काइंडली इसको एक्सेस कर लें। ये प्लेलिस्ट में मैंने सारी चीज़ें स्टार्टिंग टू एंड बताई हुई हैं आप लोगों को। अब मैं यहाँ पर करने क्या वाला हूँ, Python manage dot P Y run server actually चला दिया है मैंने, करने वाला नहीं हूँ, मैंने कर दिया है। और ऐसा करने के बाद मैंने क्या किया, लॉगिन किया नहीं और बिना लॉगिन किए ही मैंने कोशिश करी एक रिप्लाई पोस्ट करने की। एंड गेस what, मैं पोस्ट कर पा रहा था रिप्लाई, लेकिन मुझे मिल रहा था एरर। तो हमें ये फिक्स करना है। पहले हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने रिस्ट्रिक्ट किया था। किस चीज़ को रिस्ट्रिक्ट किया था, हम लोगों ने रिस्ट्रिक्ट किया था किसी भी ऐसे यूज़र को जो कि लॉग्ड इन नहीं है कमेंट करने से। अगर आपने लॉग इन किया तब आप कमेंट कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते, ख़त्म बात। ऐसा हमने किया था। लेकिन अभी यहाँ पर क्या है कि मैं लॉग आउट हो गया हूँ और मैं यहाँ पर रिप्लाई जब करने की कोशिश कर रहा हूँ तो मुझे देखने को मिल रहा है एक एरर, जबकि मुझे ऑप्शन दिखना ही नहीं चाहिए रिप्लाई का। तो चलो इसको जो है हम हटा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो हमने रिप्लाई का बटन लगाया हुआ है, देखो हमने यहाँ रिप्लाईज का, ये तो हमारे सारे रिप्लाईज हैं बाय the way. हमने रिप्लाई का जो फॉर्म बनाया हुआ है यहाँ पर, जो यहाँ से लेके यहाँ तक है, हमें क्या करना पड़ेगा, उस फॉर्म को हटाना पड़ेगा। इनफैक्ट ये कोलैप्सिबल को हटाना पड़ेगा सिर्फ उस यूज़र के लिए जो कि लॉग्ड इन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया था, हमने यूज़ किया था आ, अपना, अगर कोई यूज़र लॉग्ड इन है या नहीं अपने पेरेंट फॉर्म के लिए, यानी कि ऊपर जो रिप्लाई वाला फॉर्म है हमने यहाँ पर if user dot is authenticated use किया था, हम वही चीज़ यहाँ भी यूज़ करेंगे, ठीक है। और अगर वो ऑथेंटिकेटेड है तब उसको कोलैप्सिबल दिखाएंगे, वरना नहीं दिखाएंगे, और एंड if कर देते हैं यहाँ पर। और अब मैं इसको रिलोड करूँगा तो मुझे ये रिप्लाई नहीं दिखाई देना चाहिए। ओके, सो यहाँ पर बटन दिखाई दे रहा है, रिप्लाई दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन तो मुझे इस बटन के ऊपर लगाना पड़ेगा इसको, is authenticated को। हाँ अब ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर लगा दिया बटन से ऊपर, तो मुझे रिप्लाई बटन ही दिखाई नहीं देगा। देखो तो वन कमेंट और यहाँ पर ये सारे रिप्लाईज इसके दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो इन रिप्लाईज़ को भी थोड़ा अच्छे से मुझे लगाना है यहाँ पर। वो बात चलो एक दूसरी है, एक दूसरा काम है वो, लेकिन उसी के साथ साथ यहाँ पर जो रिप्लाई वाला बटन था वो मैंने हटा दिया और मुझे थोड़ा सा अगली लग रहा है। तो मैं एक काम करूँगा, इस बटन को दिखाऊंगा तो सही, लेकिन इस बटन को डिसेबल कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर एक एल्स लगाऊंगा और इस बटन को दिखाऊंगा, और I think disabled करने से, यहाँ पर डिसेबल्ड लिखने से बटन डिसेबल्ड हो जाता है, if I am not wrong. हाँ, तो ये बटन देखो डिसेबल हो गया। और मैं यहाँ पर लिखूंगा लॉग इन टू रिप्लाई, ठीक है। रिप्लाई नहीं लिखूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा लॉग इन टू रिप्लाई। तो यहाँ पर देखो लॉग इन टू रिप्लाई लिख कर आ रहा है। और यहाँ पर जैसे ही मैं लॉग इन करूँगा, मैं लॉग इन करता हूँ, और मैं लॉगिन हो गया और लॉगिन होने के बाद यहाँ पर देखो अब मैं रिप्लाई कर पाऊँगा, बढ़िया। तो मैं दिस इज़ अ कमेंट 67 लिख रहा हूँ और यहाँ पर दिस इज़ अ कमेंट 67 मैंने रिप्लाई कर दिया। दिस इज़ अ कमेंट 67। तो कॉम ट्रिपल डॉट क्यों लिख कर आ रहा है, लगता है मैंने यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ करी है। हम्म, कहाँ गया मेरा वो कमेंट, कहाँ गया मेरा वो रिप्लाई जो कि मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ पर आ, लिखा get well comment dot serial number, फिर उसके बाद मैंने जो रिप्लाई था उसको यहाँ पर पोस्ट किया और ट्रिपल डॉट मैंने पोस्ट किया यहाँ पर this is rep triple dot by Harry. तो ये रिप्लाई जो है मैंने यहाँ पर आ, मुझे रिप्लाई का जो टेक्स्ट है वो बेसिकली पुट करना है। तो मैं देखता हूँ मेरे मॉडल्स में क्या प्रॉब्लम है, दिक्कत ये मेरे मॉडल्स के साथ है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने कहा अगर कोई भी एक कमेंट इंस्टेंस को प्रिंट करने की कोशिश करे तो पहले तेरह कैरेक्टर ले लो, लेकिन मैं यहाँ पर इसका कमेंट प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं ब्लॉक कमेंट ऑब्जेक्ट को प्रिंट नहीं करना चाहता हूँ। अगर मैं इसको प्रिंट कर दूंगा तो मुझे मेरा एस टी आर रन हो जाएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्या मिस किया है, अगर आप लोग चलें मेरे साथ इस टेम्पलेट में तो मैंने यहाँ पर रिप्लाई डॉट कमेंट लिखना चाहिए था। अब मुझे पूरा कमेंट मिल जाएगा जो मैंने कमेंट लिखा है, ये देखो अब मुझे पूरा कमेंट मिल गया, कमेंट 67, ठीक है। और यहाँ पर अब मुझे क्या करना है कि इसको अच्छी तरह से सटाना है क्योंकि ये बिल्कुल भी अच्छा अभी दिख नहीं रहा है। चलो ये काम भी कर लेते हैं। तो मैंने अपने यहाँ पर इमेज किस तरह से लिया है, अगर मैं एक नॉर्मल कमेंट की बात करूँ तो मैंने एक कॉल एम डी वन लिया है पहले, तो एक तो रो बनाया है, रो के अंदर डाला है कॉल, कॉल एम डी वन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा div dot col M D, div dot row करूँगा सबसे पहले, और रो के अंदर मैं डालूंगा कॉल एम डी वन, ठीक है। और यहाँ पर मैं डाल दूंगा कॉल एम डी वन, ठीक है। एक कॉल एम डी वन डाला और उसी के साथ साथ जो मेरा रिप्लाई का ये है वो मैं डालूंगा किसमें, वो मैं डाल दूंगा अपना div dot col M D ten में या फिर इलेवन में, ठीक है। और इसको नीचे ले आता हूँ, सेव करता हूँ और अब देखता हूँ क्या सीन है। हाँ अभी थोड़ा सही लग रहा है, ये देखो अभी सही लग रहा है, हालांकि मुझे ऊपर नीचे थोड़ी स्पेसिंग देनी है लेकिन अभी सही लग रहा है थोड़ा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इसको स्पेसिंग देना चाहूँ तो मैं इन रोज़ में क्या करूँगा, एम वाई टू कर दूंगा, ऊपर नीचे स्पेस मिल जाएगी इनको। और ये देखो ऊपर नीचे स्पेस मिल गई, लेकिन ये जो दिस इज़ अ रिप्लाई है इसके भी ऊपर नीचे मुझे स्पेस देनी है, तो ये जो कॉल एम डी इलेवन है इसको एम वाई थ्री दे देता हूँ और यहाँ पर मैं रिलोड करूँ तो ये थोड़ा नीचे आ गया। देखो दिस इज़ अ रिप्लाई और ये वो लिख कर यहाँ पर आ गया। लेकिन ये रिप्लाई किसने किया है, मैं बेसिकली इसी तरह से इसको लिखना चाहूँगा। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर जैसे कि मैंने कमेंट यहाँ पर पोस्ट किया था डिव के अंदर, और ये मैंने यहाँ पर इस तरह से ये पूरा जो कॉल एम डी इलेवन बनाया है, ये मैं ये यही कॉल एम डी इलेवन पूरा यहाँ पर कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। कहाँ पर पेस्ट करूँगा, यहाँ पर। तो जो कमेंट डॉट कमेंट है वो मेरा रिप्लाई डॉट कमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो मेरा बी है, ये मेरा रिप्लाई डॉट यूज़र में मैं करूँगा ऐसे, कमेंट मेरा भी रिप्लाई है, रिप्लाई हो जाएगा यहाँ पर, और ये रिप्लाई यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और ये हटा दूंगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैं रिलोड करूँगा तो एग्जैक्टली जैसे मैंने बाहर वाले के लिए बनाया था वैसे ही मैंने अंदर वाले के लिए भी बना लिया। और ये जो एम वाई मैंने दिया है यहाँ पर, इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं मुझे मार्जिन लगाने की ज़रूरत नहीं है वाई में, ये ऑलरेडी यहाँ पर जो है सट गया है, ठीक है। तो ये रेड कलर अगर मैं हटाऊँ तो ये थोड़ा सा अच्छा दिखेगा, और रेड कलर मैं हटा देता हूँ। तो मैंने कहीं पर बीजी डेंजर दिया हुआ है, कहाँ दिया है मुझे देखना है, ये रहा बीजी डेंजर, मुझे हटाना है। सेव करूँगा इसको, रिलोड करूँगा और देखो कितना सही लग रहा है, अभी ये थोड़ा क्लीन लग रहा है, ठीक है। तो ये जो रिप्लाइज़ हैं ये इसके यहाँ पर इसके नीचे आ जा रहे हैं, और अगर किसी को रिप्लाई करना है तो वो यहाँ रिप्लाई पे क्लिक करेगा, एक पोस्ट करेगा reply, this is my reply by Harry लिखा, सबमिट किया, और यहाँ पर देखो this is my reply by Harry हो गया। देखो ये नाउ लिख कर आ रहा है क्योंकि जस्ट नाउ मैंने पोस्ट किया, जो चीज़ मैंने चार मिनट पहले पोस्ट की थी उसका चार मिनट लिख कर आ रहा है, तो काफ़ी बढ़िया है, मतलब ये अभी एकदम अच्छा दिख रहा है, ठीक है। अब आप लोग चाह सकते हैं कि जो रिप्लाई है उसकी इमेज थोड़े छोटे दिखें या वो सब चीज़ें आप लोग जो है कर लेना अपने आप, या फिर आप चाह सकते हो कि यहाँ पर एक वर्टिकल लाइन सी बन के आ जाए, वो सारे काम भी आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो वो सब चीज़ें मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। और यहाँ पर जो इसका मेन मकसद था वो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब ये जो कमेंट मैं काउंट कर रहा हूँ, मैं कमेंट काउंट कर रहा हूँ, टू जो लिखा हुआ है मैं रिप्लाई काउंट नहीं कर रहा हूँ। This is my comment for now कुछ भी लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर, और तीन हो जाएगा अभी, देखो तीन हो गया। तो ये जो कमेंट का काउंट है वो मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, रिप्लाईज का काउंट मैं इसमें ऐड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग व्यू रिप्लाईज भी बना सकते हो, और व्यू रिप्लाईज अगर आप बनाओगे तो आपको सारे के सारे रिप्लाईज मिलेंगे। अब अगर आप लोग एक बहुत बड़ा सिस्टम बना रहे हो जैसे कि Facebook वगैरह, तो कभी-कभी क्या होता है उसमें हज़ारों में भी चले जाते हैं रिप्लाई, और इस तरह से रिप्लाई दिखाना, एक साथ सारे रिप्लाईज दिखाना फीजिबल वहाँ नहीं रहता है। तो आप लोग वहाँ पर क्या कर सकते हैं, लोड मोर रिप्लाईज बना सकते हैं। वो सब चीज़ें अभी मैं जो है स्किप कर रहा हूँ, लेकिन ये एक सिंपल ब्लॉग के लिए बहुत अच्छा सिस्टम है जहाँ पर लिमिटेड कमेंट्स आते हैं, वहाँ पर इस तरह से जो है आप लोग का जो है काम हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर ये करने के बाद अगर आप लोग किसी दूसरे ब्लॉग में जाते हैं, इस तरह से सेकंड पोस्ट में मान लो जाते हैं, इसको रिप्लाई करते हैं, रिप्लाई दिस, और यहाँ पर देखो रिप्लाई दिस यहाँ पर लिख कर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है रिप्लाई इसको पोस्ट कर सकते हो। अब इसका साइज़ अगर मैं कम करना चाहूँ इमेज का, ये रहा मेरा इमेज, तो मैं यहीं के यहीं इसको कम करने की कोशिश करता हूँ। यहीं के यहीं कम करने से क्या होता है कि आप लोग देख सकते हो कि कितना साइज़ आ रहा है इसका, ठीक है। तो ये जो डिव है मेरा कॉल एम डी वन है। अब अगर इसके अंदर मैं पैडिंग देना चाहूँ, मान लो मैं देता हूँ इसको पी थ्री, तो ये थोड़ा इसमें पैडिंग आ जाएगी। आ, अब यही पैडिंग जो है आपको फिर बाकी जगह भी देनी पड़ेगी, वरना ये नीचे आ जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। तो इसको अभी छोड़ देते हैं।
इसका साइज़ अगर आप लोगों को कम करना है तो आप साइज़ इसका कम कर सकते हो। तो विड्थ हंड्रेड जहाँ पर है, यहाँ पर मैंने डब्ल्यू एट्टी कर दी, डब्ल्यू एट्टी होती नहीं है शायद, तो मैं एक काम करता हूँ, देखता हूँ बूटस्ट्रैप विड्थ की कौन कौन सी क्लासेस हैं। तो देखो साइजिंग में आ गया, डब्ल्यू सेवेंटी फाइव है, ठीक है, तो डब्ल्यू सेवेंटी फाइव ट्राई करता हूँ। हाँ, डब्ल्यू सेवेंटी फाइव थोड़ा सही लग रहा है यहाँ पर, और डब्ल्यू सेवेंटी फाइव मैंने किया और ऊपर से मैं जो है मार्जिन दे दूंगा, एक एम टू भी कर देता हूँ, एम वाई टू, तो ये थोड़ा नीचे आ गया। तो इस तरह से अगर आपको छोटा करना है इसको तो आप वो कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस, इस तरह का जो डिज़ाइन चेंज है और इसको थोड़ा खूबसूरत बनाना है, वो सारी चीज़ें जो है मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ। अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, होम पेज पर अगर मैं आऊँ और लॉग आउट करूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर ये ग्रीन है और ये ब्लू है, जो कि अच्छा नहीं लग रहा है। तो मैं अपने साइन अप और लॉग इन को भी ब्लू कर लेता हूँ। तो मैं उसके लिए अपने base dot H T M L में आऊँगा और साइन अप के जो बटन्स है मेरे, साइन अप वाला बटन कहाँ है मेरा, साइन अप वाला बटन ऊपर होगा, ये रहा मेरा साइन अप बटन। तो यहाँ पर मैंने बी टी एन सक्सेस लिखा हुआ है, बी टी एन सक्सेस मतलब ग्रीन कलर। मुझे उसको क्या करना है, मुझे उसे चेंज करना है किसमें, बी टी एन प्राइमरी में। तो तीन इसने अकरेंस ढूंढे, एक दो, एक तो कमेंटेड आउट है, तो ठीक है। रिलोड करूँगा इसको, उप्स, रिलोड करूँगा तो देखो ब्लू हो गई ये भी। लॉग इन कर सकता हूँ मैं यहाँ से, और जैसे कि यहाँ पर आपका जो ब्लॉग है इसमें टेस्ट टाइटल अगर मैं लिख दूंगा तो ये सर्च भी हो गया, और यहाँ पर जो है हमने रिप्लाईज वगैरह भी बना लिए। तो अभी जो है ब्लॉग एकदम टन टना टन टन चल रहा है, ठीक है। अब एक चीज़ है, आप लोग अगर करना चाहो तो कर लेना कि जो रिप्लाई बटन है इसको थोड़ा सा नीचे आप ला सकते हो, यानी कि इसके लेवल में ला सकते हो इसको थोड़ा सा। इसमें ऊपर से अगर पैडिंग दे दो, div class is equal to reply में मार्जिन दे दो, सॉरी ऊपर से एम वाई, तो एम टी थ्री अगर कर दो तो ये थोड़ा नीचे आ जाएगा। तो ये चीज़ आप कर सकते हो अगर चाहो तो, बट अगर नहीं भी करो तो यार दिस लुक्स गुड। तो मैं बस आप लोगों को एक आइडिया दे रहा था। सो आई होप कि आप लोगों को जो अभी तक मैंने बताया वो चीज़ समझ में आ गई होगी। सो गाइस, अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो आप लोग यहाँ क्लिक करके इसको एक्सेस कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें स्टार्टिंग से लेके एंड तक कवर करी हैं। कोर्स शायद थोड़ा बड़ा लगे आप लोगों को, लेकिन एकदम कंप्लीट है, सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने इसमें क्लियर कर रखे हैं। अगर आप लोगों ने वीडियो गाइस अभी तक लाइक नहीं किया तो इसको लाइक ज़रूर करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.